रही फ्रूट कस्टड रेसिपी उख रखाती हम ले ले बानी 500 ग्राम दूद ये दूद मतलब की खोला अलबा एक बार खोला ले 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 बानी तह हमारे सुपनी के स्वागत बार चली बहुत ही टेस्टी फ्रूट कस्टड के रेसिपी रहुआ लोके बताई मुमीद करते हैं बहुत अच्छा लागी अच्छा लागी तो हमारे चैनल के सब्सक्राइब करम जरूर तो चली हम एकरा के पहले खोला ले तैनी दूद के पहले अच्छा से खोला लिया अतब कस्टड डाल जाई चली ते दूद के हम गयस पर चढ़ा देले बनी एकरा के चलाते हुए दू अगर चला सोंधा पन आजाला जाना अगर ना गाढ़ा पन होखे तो एक रहा में थोड़ा सम्मिल पाउडर डाल कर सकता कर्फावटो चीन चीनी नहां प्रत्पार्टंपटों कि सब्सक्राइब प्रत्ता में सब्सक्राइब 2-800 चीनी के लिए पाउडर नहां प्रत्ताम सब्सक्राइब तो कोई flavor वाला ए । जैसे मैंगो flavor आला पना ना फ्लेवर साला आ हरा जो नयागा जो flavor के आप ले सकता अब इसमें ढाल दे हम हम दूद कि एक रा के लिए क्श्थण से घूल लिएक स्ब्सका कि कश्टड अराम जाएं अगर गरम दूदे करने के कश्टड इस तरीका से तक हमने के कश्टर घुल जाए एक रके अच्छा से घोल के अज इस दूद में हमने के चीनी डल ले रही जा खोले के बिठेले विण जा और आराम से धीरे-धीरे करके चला के ढाल देवें अब चलाते हुए कश्टड केक रखे डाले के बाद ताकि हमनी के कश्टड एक जगा बैठे ना इस तरीका से चलाते हुए कश्टड के डाल दे हम अब जब तक लिए दूद गाढ़ा ना हो जाए कश्टड तब तक लिए हमनी के चलाओत रहे के बाद इसी तरीका से और रोक मतलब लगबग हम बता दे कि 5-10 मिनद तक ले दूद में ऐसी पकाले वेकवा कश्टड ताकि अच्छा से पक जाए अब जब कल्ची उल्ठाइम कश्टड इस तरीका से होगी जिसे लाइनिंग हो जए तो समझे कश्टड रो तयार बाद अभी हमार कश्टड तयार नेखे करके कुछ देर और चलावे के बाद चली तो देखी हमने के चलाव चलाव गाढ़ा कश्टड के कर लें जब पूरा अब कल्ची के इस तरीका से उठा ले हम इस तरीका से लाइनिंग दे हम देखी तो लाइनिंग यह अच्छा से दिला जाता तो समझे जी राओ कश्टड तयार हो गई अब गैस के हम बंद कर कश्टड रखें के बाद उस बर्तन में रख दे हम आप एक रां में हम कश्टड शूरी है वाड़ में निकाल के रख, पंद्रह तरी के मिनट j Are ठंडा होके दे हम तब हम फ्रीज में एक्रा के रखाँ पहले अच्छा से यह थंडा हो जई एक्रा में फ्रूट डाल जई चली तो हमने के 15 सभी सिनर्ट तक ले छोड़ दे ले बांजिया कश्टत आराम से थंडा हो गई अब इसमें डाल दे हम हम फ्रूट जैसे बनाना हो अब कुछ अनार के दाना हम उपर से छिड़क दे हम अब इक कश्टत के हम फ्रीज में रख देता नहीं दो घंटा खाती थंडा हो गए खाती लेकिन याद रहे है फ्रीज में रख हम डीप फ्रीजर में मत रख हम बरख जम जाई अब इक रखे दो घंटा काती अराम से अपनों छोड़ दे हम कश्टत के दो से तीन घंटा हो गए अब देखा जाओ देखी तो थंडा हो गए लगा कश्टत देखी तो किस तरीका से थंडा हो गए लगा चले तो हम ने के बहुत ज़्यादा थंडा हो गए लगा कश्टत तर रखोल समनी के कैसा लागल हमार कश्टत के रेसिपी जरूर बताएं ज़रूर कमेंट करके तो चली अब एक रखे हम निकाल के दिखावात है चली तो थंडा थंडा कश्टत के मजाली ही हम भी खाई आज़ें जा हम दे देतानी कश्टत तर रखोलो के कैसा लागल कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करम ठंडा ठंडा जितना कश्टत खाई उतने अच्छा लागे लाग तो चली फिर आएं में एक नया रेसिपी के साथ एक मज़ेदार रेसिपी के साथ हमारे रेसिपी आएं में एक लागे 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 लागे